इस दुनिया का, ब्रह्मांड का यही सबसे बड़ा सिद्धांत है। यदि हम इन सिद्धांतों को निभाना सीख लें, इन पर चलना सीख लें, इनको अपने जीवन में घटित करना सीख लें, तो मुझे लगता है कि जीवन अद्भुत हो सकता है, सुख से भरा जा सकता है, आनंद से ओतप्रोत हुआ जा सकता है। यद्यपि कि अधिकांश लोगों को इस बात की जानकारी है, परंतु निभाने में हिचकिचाहट, इस सिद्धांत को स्वीकारने में हिचकिचाहट, इस सिद्धांत को अपने जीवन में घटित करने में हिचकिचाहट, यही तो जटिलता है, यही तो बाधा है। यही बाधा तो हमें अपने सुख के नए रास्तों को खोलने का मौका नहीं देती। यदि हम इन सिद्धांतों पर चलने की कोशिश करने लगे तो हमारा जीवन स्वयं ही अद्भुत हो जाएगा, सुखमय हो जाएगा। आज नहीं तो कल, किसी ना किसी एक दिन तो हमें इसे स्वीकार करना ही पड़ेगा। ये तो प्रकृति का नियम है कि मनुष्य जैसा कार्य करेगा उसको फल भी वैसा ही प्राप्त होगा। अधिकांश बार ऐसा ही होता है कि हम नकारात्मक राहों में कदम रखते रहते हैं, पाप कर्मों में संलिप्त रहते हैं और पाप कर्मों में संलिप्त होने के कारण उनके परिणाम स्वरूप दुख भोगते रहते हैं। और यही करते करते जीवन न जाने कब अपने अंतिम पड़ाव पर पहुँच जाता है, हमें इसका पता भी नहीं चलता। और सब नेक कार्य, सत्कार्य, पुण्य के सभी कार्य धरे के धरे रह जाते हैं और हम न जाने कब पाप की एक गठरी तैयार करके और अपने अगले गंतव्य की ओर चल देते हैं। यदि हम इन सभी चीजों से बचना चाहते हैं और इनसे, इन दुख के भरे रास्तों से हटकर सुख की ओर जाना चाहते हैं, वास्तविक सुख की ओर जाना चाहते हैं, तो हमें इन सिद्धांतों को अपनाना होगा। वह सिद्धांत यही है कि हम अपने अधिकारों के लिए तो चिंतित रहते हैं, अपने अधिकारों के लिए, अपने अधिकारों को पाने के लिए तो परेशान रहते हैं। हर क्षण सोते, जागते, उठते, बैठते, आते, जाते समय, अकेले या दुकेले या भीड़ में हो, कभी भी, हर समय, भोजन करते समय, किसी भी कार्य को करते समय, यहाँ तक कि पूजन करते समय, अपने ईश्वर की आराधना करते समय भी कितनी बड़ी विडंबना है, कितनी बड़ी जटिलता है कि हम अपने आराध्य की आराधना कर रहे हैं, हम अपने इष्ट देव की आराधना कर रहे हैं और हमारा ध्यान उनके अनुराग में नहीं, उनके चरणों में नहीं, उनके प्रति स्नेह और पूजन में नहीं, बल्कि हमें अपने स्वार्थ की चिंता होती है कि हमें ये मांगना है, वो मांगना है, भगवान से ये मांग लिया जाए, वो क्या क्या मांग लिया जाए। उन्हें तो सर्वस्व मालूम है, उनके हाथ में तो सब कुछ है। तो इस प्रकार से हम हर क्षण अपने अधिकारों को पाने के लिए चिंतित रहते हैं, परेशान रहते हैं, जागरूक रहते हैं। हर क्षण अपने अधिकारों को हम पाकर अपने कब्जे में कर लेना चाहते हैं, अपनी मुट्ठी में कर लेना चाहते हैं। कितनी अजीब सी बात है। हमें किसी भी कार्य में एकाग्रता प्राप्त नहीं हो पाती। हम एकाग्रता से अपने कार्य को नहीं कर पा रहे। एकाग्रता से यदि हम अपने कार्यों को कर रहे होते, पूजन अर्चन कर रहे होते, तो हमें इन सब चीजों को मांगने की इच्छाएँ नहीं आती, हमें इन सब चीजों को मांगने का मौका नहीं प्राप्त होता। जब अपने आराध्य के चरणों में अनुराग होता है, उस आराधना आराधना में ध्यान मग्न जब भक्त होता है, तो उसे कुछ भी आभास नहीं हो जा हो पाता, बस ईश्वर में ही सर्वस्व दिखाई पड़ता है। वह अपने लिए कुछ भी नहीं मांग पाता, कुछ नहीं सोच पाता, उसे तो अपने ईश्वर के चरणों में अनुराग की अनुभूति होने लगती है। और जब ऐसा होने लगे फिर क्या? और यही तो समस्या है, हमें उस क्षण तक तो ही पहुँचना है।
हम अपने अधिकारों के लिए इतना ज़्यादा सजग हैं, इतना सचेत हैं, पर हम इस बात को भी सोचें, किसी क्षण हम इस बात पर विचार भी करें, गहन चिंतन मंथन करें, धैर्यपूर्वक समझें कि हम अपने कर्तव्यों का कितना निर्वहन करते हैं। हर प्रकार के कर्तव्य, जिस प्रकार हम हर क्षण अपने अधिकारों के लिए सजग रहते हैं, सतर्क रह, सतर्क रहते हैं, सचेत रहते हैं, ठीक उसी प्रकार यदि हम अपने कर्तव्यों के लिए क्षण प्रति क्षण सचेत रहें, सजग रहें, कर्तव्यों के निर्वहन के लिए चिंतित रहें, तो मुझे लगता है ईश्वर से प्रेम बढ़ सकता है, उनके चरणों में अनुराग बढ़ सकता है, पूजन अर्चन की प्रक्रिया बदल सकती है। एक वह एकाग्रता का भाव उत्पन्न हो सकता है जब भक्त अपने ईश्वर के, अपने भगवान के चरणों में अनुराग के समय सर्वस्व भूल जाए। यही तो वह अद्भुत क्षण होता है जो हमें प्राप्त करना होता है। जब हम अपने कर्तव्यों के निर्वहन के लिए क्षण प्रति क्षण उतारू हो जाते हैं, हम उस को लेकर इतना सजग हो जाते हैं, हम प्रत्येक क्षण, प्रत्येक क्रियाकलाप, प्रत्येक गतिविधि में अपने कर्तव्यों को ही ध्यानपूर्वक देखते हैं, तब हमें इस बात का आभास होता है कि हाँ, जीवन स्वयं अद्भुत होने लगता है, जीवन स्वयं ही सुखमय होने लगता है। और यही तो अद्भुत रूप है कर्तव्यों के निर्वहन का, जो व्यक्ति को एक नया व्यक्तित्व प्रदान करता है। हमारे शरीर में सफलताओं की कुंजी स्वयं भरी है। उस अद्भुत जीवन को प्राप्त करने की बहुत बड़ी कुंजी हमारे पास स्वयं ही है, परंतु हम उसका उपयोग नहीं कर पाते। यही अज्ञान है। यही अज्ञान हमें उस कुंजी को, उस चाबी को उपयोग करने में बाधक बनता है। धीरे धीरे जब हम अपने कर्तव्यों के निर्वहन के लिए आगे बढ़ेंगे, हमारा अज्ञान ज्ञान में परिणत होने लगेगा, तो स्वयं ही हम अपने कर्तव्यों की ओर बढ़ने लगेंगे। और जब हम अपने कर्तव्यों का निर्वहन करने लगेंगे, सुख की कुंजी स्वयं ही हमें पता चल जाएगा कैसे उसे उपयोग करना है, और हमारे लिए सुख आनंद की अनुभूति की प्राप्ति होने लगेगी। जब ऐसा होने लगेगा, जीवन स्वयं ही अद्भुत हो जाएगा।